दोस्तों, हमारे YouTube channel raj vanaspati में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज फिर से एक नई वीडियो के साथ आपके समक्ष हाजिर हैं। दोस्तों, आज एक ऐसे ही दिव्य और चमत्कारिक औषधि के बारे में अवगत कराएंगे जो आपने अक्सर देखा जरूर होगा और इसे घास फूस समझकर छोड़ देते होंगे। दोस्तों, आज हम बात करेंगे मकोय के पौधे के बारे में। दोस्तों, मकोय का पौधा आपने देखा जरूर होगा। मकोय का एक आयुर्वेदिक पौधा है जिसका उपयोग कई बीमारियों में किया जाता है। मकोय के फल दिखने में छोटे-छोटे होते हैं, लेकिन खाने में मीठे और काफ़ी स्वादिष्ट लगते हैं। मकोय का सेवन स्वास्थ्य के लिए काफ़ी फायदेमंद माना जाता है। मकोय का सेवन किडनी के लिए तो किसी रामबाण से कम नहीं माना जाता है। साथ ही मकोय का सेवन करने से कई बीमारियां भी दूर होती हैं, लेकिन मकोय का सेवन अधिक मात्रा से ज़्यादा नहीं करना चाहिए, क्योंकि अधिक सेवन से स्वास्थ्य को फायदे की जगह नुकसान पहुंच सकता है। तो दोस्तों, आइए जानते हैं मकोय खाने के क्या-क्या फ़ायदे और क्या-क्या नुकसान हैं। तो आज इस वीडियो में दोस्तों बताएंगे मकोय के छः फ़ायदे और दो नुकसान क्या-क्या होते हैं। तो बने रहिए हमारे यूट्यूब चैनल पर। अगर दोस्तों लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कर लें, जिससे हमारा मोटिवेट बढ़ता रहे और आपको नई-नई वीडियो की जानकारी मिलती रहे। तो दोस्तों आइए जानते हैं मकोय के छः फ़ायदे और दो नुकसान क्या हैं। तो मकोय का सेवन किडनी के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है, क्योंकि मकोय का सेवन करने से किडनी स्वस्थ रहती है और साथ ही इसके सेवन से किडनी संबंधी बीमारियों से छुटकारा मिलता है। दोस्तों, अगर किसी को पीलिया की शिकायत है या लीवर डिसऑर्डर है या jaundice है, तो इसके लिए दोस्तों इस बीमारी से बचने के लिए मकोय का सेवन काफ़ी फ़ायदेमंद माना जाता है। इसके लिए मकोय के पत्ते का काढ़ा बनाकर सेवन करना चाहिए, क्योंकि काढ़े का सेवन करने से पीलिया की बीमारी में जल्द ही लाभ मिलता है। दोस्तों, immunity बढ़ाने के लिए मकोय का सेवन करने से रोग प्रतिरोधक क्षमता बहुत ही मजबूत होती है, जिससे आप किसी भी तरह की बीमारी की चपेट में आने से बच सकते हैं। दोस्तों, बुखार आने पर अगर दोस्तों किसी को बुखार आ रहा है, बुखार की शिकायत है, तो इस पर मकोय का सेवन काफ़ी फ़ायदेमंद माना जाता है। इसलिए अगर किसी को बुखार है तो मकोय के काढ़े का या मकोय के पत्तों का चूर्ण बनाकर सेवन करना चाहिए। इससे सेवन से बुखार जल्दी ही उतर जाता है। दोस्तों, मुंह के छाले हैं तो मुंह के छाले के लिए दोस्तों यह काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। इसके लिए मकोय के पत्ते को चबाकर खाना चाहिए, इससे छाले की शिकायत से छुटकारा मिलता है।
दोस्तों, अगर किसी को दांतों की प्रॉब्लम है, दांत हिल रहे हैं, दांतों की समस्या है, इसके लिए मकोई काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। दोस्तों, क्योंकि मकोई के पत्तों का सेवन करने से दांत मजबूत होते हैं और दांत दर्द की समस्या भी ठीक होती है। इसके लिए मकोई के पत्ते के रस में थोड़ा सा घी मिलाकर सेवन करना चाहिए, जिससे दांत मजबूत और स्वस्थ हो जाते हैं। आइए जानते हैं इसके दो नुकसान क्या-क्या होते हैं। तो दोस्तों, गर्भवती महिलाओं को मकोई का सेवन करने से बचना चाहिए, क्योंकि इससे उनकी परेशानियां बढ़ सकती हैं। दूसरा है, मकोई से कई लोगों को allergy हो सकती है। ऐसे में इसका सेवन करने से स्वस्थ और स्किन संबंधी परेशानियां हो जाती हैं, इसलिए इसका सेवन ज़्यादा मात्रा में नहीं करना चाहिए। दोस्तों, अधिक जानकारी के लिए हमेशा किसी विशेषज्ञ या अपने चिकित्सक से परामर्श ज़रूर लें। दोस्तों, जानकारी पसंद आई तो लाइक और सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।